नमस्कार। संकुल शिक्षण में आप सभी का स्वागत। पंडित बच्छराज व्यास आदर्श विद्या मंदिर डीडवाना से मैं मधुसूदन टाक। आज हम कक्षा सप्तमी में विषय गणित में भिन्न और दशमलव की प्रश्नावली 2.1 में आगे अध्ययन करने वाले हैं। तीन प्रश्न इसके हम हल कर चुके हैं। चौथा प्रश्न है, एक आयताकार कागज की लंबाई बारह सही एक बटा दो सेंटीमीटर और चौड़ाई दस सही दो बटा तीन सेंटीमीटर है। कागज का परिमाप ज्ञात कीजिए। दो चीज़ें हमको दी है, लंबाई और चौड़ाई, और परिमाप ज्ञात करना है। तो आयत के चित्र को आप देख लीजिए। आयत का यह हिस्सा लंबाई कहलाता है, इधर ये चौड़ाई है। हमने इनको दर्शाया है, लंबाई और चौड़ाई। चारों ही भुजाओं का योग वास्तव में कर दिया जाए। आप ध्यान करिए, यह लंबाई, इस भुजा की लंबाई, इसकी चौड़ाई, जितनी लंबाई है उसके सामने की भुजा उतने ही नाप की होती है आयत में। तो इसकी लंबाई और जितनी चौड़ाई होती है उसके सामने की भुजा की चौड़ाई भी उतनी। तो इन चारों का वास्तव में योग करना होता है, लेकिन सूत्र के माध्यम से गणित में कुछ काम आसान हो जाते हैं, इसलिए हम यह सूत्र के माध्यम से करने वाले हैं। देखिए, यहाँ पर हमने हल किया इसको। आयत के परिमाप का सूत्र लगाएंगे। इसके लिए जब उत्तर लिखेंगे तो हमको जो ज्ञात है, जो दी हुई चीज़ है, उनमें से किन किन का किस समय उपयोग करना है, यह ध्यान करते हुए हम आगे बढ़ेंगे। यहाँ पर हम आयत की लंबाई को लिखेंगे। हमको लंबाई दी हुई थी इस बारह से एक बटा दो सेंटीमीटर, हमने लिख दिया। फिर आयत की चौड़ाई को भी लिखेंगे जो दी हुई थी दस से ही दो बटा तीन सेंटीमीटर। ये लिखने के बाद में हम आयत का परिमाप का सूत्र लिखेंगे। आयत का परिमाप, ये सूत्र होता है दो गुणा कोष्टक लंबाई प्लस चौड़ाई, जैसा हमने सामने लिखा है।
अब इसके अंदर जहाँ पर लंबाई शब्द लिखा है वहाँ पर हमको दी गई लंबाई लिख देंगे, जहाँ पर चौड़ाई शब्द दिया गया है वहाँ पर चौड़ाई वाली मात्रा जो हमको अंक आंकिक संख्या दी गई है वह लिख देंगे। तो दो गुणा कोष्टक यहाँ तक हमने लिखा, और इसके बाद में लंबाई, लंबाई है बारह सही एक बटा दो, ये लिख दिया हमने यहाँ पर, प्लस चौड़ाई, तो ये चौड़ाई यहाँ पर हमने लिख दी। अब कोष्टक के अंदर की गणना अपने को करनी है। ध्यान करिए, बारह सही एक बटा दो दिया हुआ है, ये ऐसे है बारह सही एक बटा दो, तो ये जो दो है हर वाला ये बारह से गुणा होगा, बारह दूनी चौबीस और ये ये जुड़ जाएगा पच्चीस, तो ये हो जाएगा पच्चीस बटा दो। तो यहाँ देखिए हमने पच्चीस बटा दो लिख दिया। ठीक ऐसे ही ये संख्या, इसमें हर है तीन, वो दस से गुना होगा, दस तिया तीस, ऊपर दो है वो जुड़ जाएगा बत्तीस, तो हमने बत्तीस बटा तीन यहाँ पर लिखा। अब कोष्टक के अंदर जो संख्या ये आई है इन दोनों के हर हैं दो और तीन, दो और तीन का लेस है तो न तो दो का तीन में भाग जाता है न तीन का दो में भाग जाता है, दोनों ही संख्याएँ आपस में गुणा होगी और इससे तीन दूनी छः हमारे पास में लेस आ गए, ये छः। अब हम इस दो का भाग छः में देंगे, तीन बार जाता है, इस तीन को हम ऊपर वाले पच्चीस से गुणा कर देंगे तो पच्चीस तिया पिचहत्तर, ये देखिए यहाँ पर पिचहत्तर संख्या आ गई। ऐसे ही इस तीन हर का भाग इस छः में देंगे, तीन का भाग छः में गया दो बार और उस दो को ऊपर इस अंश बत्तीस से गुणा कर देंगे, तो बत्तीस को दो से गुणा करेंगे तो आएगा चौंसठ। और बीच में चिन्ह हमेशा यहाँ पर जो चिन्ह चाहे प्लस का है या माइनस का, उसी का उपयोग करने वाले हैं। अभी देखिए ऊपर संख्या हो गई पिचहत्तर प्लस चौंसठ, तो ये पिचहत्तर प्लस चौंसठ आपस में जुड़ जाएंगे तो बन जाएगा एक सौ उनतालीस। अब यहाँ पर आप देखिए ये दो और नीचे छः, बीच में यहाँ गुणा का निशान है, तो अंश और हर या ऊपर नीचे की संख्याओं में बीच की बीच में गुणा का निशान हो तो ऊपर नीचे की और तिरछी संख्याएं कट सकती है। तो इस दो में दो का भाग देंगे तो एक बार जाएगा, छः में दो का भाग देंगे तो तीन बार जाएगा, तो ऊपर एक बट्टा तीन ऐसा हम कर सकते हैं। तो ऐसा हमने कर दिया है। देखिए यहाँ पर हमने जो संख्या लिखी है इसमें हमने काट करके लिख दिया एक गुणा एक सौ उनतालीस बटा तीन। अब एक सौ उनतालीस में तीन का भाग दे देंगे, वो जाएगा छियालीस बार और शेषफल बचेगा एक, और जिसका भाग दिया वह नीचे लिखेंगे तो बटा तीन, ऐसा हमारा उत्तर आ जाएगा। तो इस आयत का परिमाप यानी ये बाहर बाहर का संपूर्ण नाप एक, दो, तीन, चार, इन सब भुजाओं का योग हमारे पास आ गया छियालीस सही एक बटा तीन सेंटीमीटर। चलिए आगे बढ़ते हैं। यहाँ हमको पांचवा प्रश्न दिया गया है, पहले प्रश्न को समझ लें। दी हुई आकृति में त्रिभुज ए बी ई आयत बी सी डी ई का परिमाप ज्ञात कीजिए। तो हमको दो परिमाप ज्ञात करने हैं, एक तो त्रिभुज का और दूसरा आयत का। फिर पूछ लिया आगे किसका परिमाप ज़्यादा है, तो दोनों का परिमाप ज्ञात करने के बाद में तुलना करनी होगी। चलिए पहले हम त्रिभुज की गणना करते हैं। तो यहाँ पर इस पांचवें प्रश्न का जो पहला दिया हुआ है त्रिभुज ए बी ई का परिमाप, तो त्रिभुज ए बी ई ये यहाँ पर हुआ, इसका परिमाप ज्ञात करना है। तो परिमाप का अर्थ अभी आपको बताया हमने, बाहर बाहर का नाप या समस्त भुजाओं का योग जो होता है वह परिमाप कहलाता है। तो यहाँ पर तीनों भुजाओं के जो नाप दिए हुए हैं, देखिए यहाँ पर दो सही तीन बटा चार है, यहाँ पर तीन सही तीन बटा पाँच है, यहाँ पर पाँच बटा दो है। तो हम इनको ले लेंगे और इनके आधार पर गणना करेंगे। तो त्रिभुज का परिमाप सूत्र हो जाएगा त्रिभुज की सभी भुजाओं का योग या तीनों भुजाओं का योग। यहाँ पर तीनों भुजाओं के नाम लिख देंगे ए बी, बी ई और ई ए। ये ए बी, बी ई और ई ए। तो क्रमशः इन नापों को हम लिखेंगे। ए बी का नाप है पाँच बटा दो, हमने यहाँ पर लिख दिया। बी ई का नाप दो सही तीन बटा चार, वह भी लिख दिया। और ई ए का नाप तीन सही तीन बटा पाँच, वह भी हमने लिख दिया। अब जो मिश्र भिन्न में है उसको हमको विषम भिन्न या अनुचित भिन्न में बदलना है, तो इसको बदलेंगे। इसका हर है चार, वो दो से सामने की संख्या से गुणा होगा आठ, आठ और तीन जुड़ जाएंगे तो ग्यारह, यह बन गया ग्यारह बटा चार। इसमें देखिए तीन से ही तीन बटा पाँच, तो पाँच और तीन सामने वाला गुणा होगा तो पाँच तीन पंद्रह और ऊपर का तीन जुड़ जाएगा अट्ठारह, अट्ठारह बटा पाँच। अब दो, चार और पाँच इनका लय से लेना है, तो दो का भाग तो चार में जाता है, लेकिन पाँच और चार ये दोनों आपस में ही किसी प्रकार से भाग जाने वाली संख्या नहीं है, तो इनको गुणा कर दीजिए, पाँच चौके बीस, हमारे पास में आ गया लेस है बीस। अब इस बीस के आधार पर आगे गणना करना है। इस बीस में हम भाग देंगे दो का, दो का भाग गया दस बार, दस को ऊपर वाले पाँच, इससे गुणा करेंगे तो पाँच दूनी दस, क्षमा करें, दो का भाग भी इसमें दिया दस बार, दस को पाँच से गुणा करेंगे दस पंजे पचास, ये पचास आ गया। इस चार का भाग हम बीस में देंगे, पाँच बार जाएगा, पाँच को ग्यारह से गुणा करेंगे, ग्यारह पंजे पचपन, ये यहाँ पर पचपन आ गया। फिर अगली संख्या का हर, इसका हर पाँच, इसका भाग भी इसमें दिया चार बार, चार को फिर ऊपर के अट्ठारह से गुणा किया, अट्ठारह चौके बहत्तर, बीच में चिन्ह देखिए यहाँ पर प्लस था, हमने प्लस लगा दिया, यहाँ पर प्लस था, यहाँ पर प्लस लगा दिया। अब पचास, पचपन और बहत्तर को जोड़ेंगे तो हो जाएगा एक सौ सतहत्तर, और बट्टा में जो बीस है वो वैसे ही लिखेंगे, एक सौ सतहत्तर बट्टा बीस। अभी इसको यहाँ पर एक बार रोकना पड़ेगा। ये केवल त्रिभुज ए बी ई का परिमाप आया है, हमको नीचे जो चतुर्भुज दिया हुआ बी सी डी ई उसका परिमाप भी ज्ञात करना है। तो चतुर्भुज का परिमाप ज्ञात करने के लिए इस चित्र में आप देखिए, चतुर्भुज की लंबाई चौड़ाई ये दो सही तीन बटा चार और सात बटा छः हमको दी हुई है, इनका उपयोग करेंगे। तो आयत बी सी डी ई का परिमाप ज्ञात करने के लिए परिमाप का सूत्र लगाएंगे। आयत का परिमाप बराबर दो गुणा कोष्टक लंबाई प्लस चौड़ाई। इसमें दो को अपने स्थान पर, गुणा को अपने स्थान पर, कोष्टक को अपने स्थान पर लिखा। लंबाई की जगह हमको जो दिया गया है दो से तीन बटा चार लिखेंगे, चौड़ाई के स्थान पर सात बटा छः लिखेंगे और बीच में प्लस का निशान लगाया। अब इनको जोड़ना है तो जोड़ने का प्रकार आ, मिश्र भिन्न को विषम भिन्न में बदलना है। चार और दो गुणा होंगे, चार दूनी आठ और ऊपर तीन ग्यारह, तो ये हो जाएगा ग्यारह बटा चार, आगे सात बटा छः, चार और छः दोनों का लस है तो वो हो जाएगा इन दोनों संख्याओं का जिसमें भाग जाता है, निकटतम संख्या। तो बारह ऐसी संख्या है जिसमें दोनों का भाग जाता है। अब इस बारह में चार का भाग देंगे तो तीन बार तीन को ग्यारह से गुणा किया, ग्यारह तिया तैतीस, यहाँ पर हमने लिखा। ठीक ऐसे ही अभी ये प्लस का निशान लगा करके आगे गणना करते हैं। इस छः का भाग बारह में दिया, दो बार गया, दो को सात से गुणा किया, चौदह, ये हमने लिखे। अब ऊपर की संख्याओं का योग कर देंगे, तैतीस और चौदह को जोड़ देंगे तो ये हो जाएगा सैंतालीस। ध्यान करिए, दो और बारह, ये दोनों आपस में कटने वाली संख्या यानी समान संख्या का इसमें भाग जाता है तो वो दे देते हैं। दो में दो का भाग एक बार, बारह में छः बार तो सैंतालीस बटा छः। ऊपर एक से गुणा करने का कोई अर्थ नहीं रहता, ये सैंतालीस बटा छः सेंटीमीटर। अभी त्रिभुज का क्षेत्रफल भी आ गया, आयत का क्षेत्रफल भी आ गया। तो इसमें पूछा है कि बड़ा कौन सा है? बड़ा ज्ञात करने के लिए दोनों के हर समान होने चाहिए, इसलिए इन दोनों संख्याओं को त्रिभुज का जो क्षेत्रफल अपने पास में आया, अभी हमने गणना की एक सौ सतहत्तर बटा बीस, ये वाला, और आयत का क्षेत्रफल, इन दोनों को पहले आ, हर समान करके तुल्य भिन्नों के रूप में आगे बढ़ाते हैं। हर समान होने से हम गणना कर पाएंगे। तो पहले हमने त्रिभुज का क्षेत्रफल लिया एक सौ सतहत्तर बटा बीस और उसके नीचे लिखा आयत का परिमाप। दोनों का परिमाप लिखने से अब ध्यान करिए, इसका हर है बीस, इसका हर है छः, बीस और छः इन दोनों का लय से लेते हैं तो इन दोनों का भाग जाता है साठ में, निकटतम संख्या साठ। तो हमें हर साठ बनाने हैं तो बीस को साठ बनाने के लिए किससे गुणा करना वो तय करना। तो बीस को तीन से गुणा करें तो साठ। तो हम केवल बीस को गुणा नहीं करेंगे, इस पूरी संख्या यानी अंश और हर दोनों को ही तीन से गुणा करेंगे। देखिए हमने कर दिया एक सौ सतहत्तर गुणा तीन यहाँ ऊपर लिखा और नीचे बीस गुणा तीन लिखा। इससे क्या हुआ, एक सौ सतहत्तर और तीन का गुणा करने से हमको पाँच सौ इकतीस प्राप्त हुआ, नीचे बीस को तीन से गुणा करने से हमें साठ प्राप्त हुआ। इस काम को यहाँ रोक देते हैं। अब आयत वाले परिमाप में भी ठीक ऐसा ही काम करने वाले हैं। हमें इस छः को साठ बनाना है तो दस से गुणा करना पड़ेगा। इसका अर्थ है अब हम इस पूरी संख्या यानी अंश और हर दोनों को साठ से गुणा करेंगे। साठ से गुणा करेंगे तो ऊपर भी हमने क्षमा करें, दस से गुणा करेंगे तो सैंतालीस को दस से गुणा कर दिया, नीचे छः को दस से गुणा कर दिया। हमें साठ प्राप्त करना था हर में, तो सैंतालीस और दस का गुणा करने से चार सौ सत्तर प्राप्त हो गया और छः और दस को गुणा करने से साठ प्राप्त हो गया। तो इन दोनों संख्याओं में अब हर तो समान है, साठ साठ, तो हर समान जब हो जाए तो जिसका अंश बड़ा है वह संख्या बड़ी होगी। ध्यान करिए, अंश समान होने, हर समान होने पर अंश की तुलना करेंगे, जिसका अंश बड़ा होगा वह संख्या बड़ी होगी। तो अब हमको यहाँ पर सीधा सा दिख रहा है, यह 531 है और ये 470 है। स्वाभाविक है 531 बड़ा है, इसलिए त्रिभुज वाला परिमाप वास्तव में बड़ा हो गया। तो हम इनको बड़े और छोटे के क्रम में दर्शा देते हैं, ये संख्या बड़ी है और ये छोटी है। तो गणितीय वाक्य के रूप में हमने लिख दिया 531 बड़ा है 170 470 बटा साठ से। इसलिए अब हम कह सकते हैं तुलना हो गई हमारे पास में कि किसका परिमाप बड़ा है। हमारी सारी गणना से त्रिभुज ए बी ई का परिमाप बड़ा है। आगे बढ़ते हैं। छठा प्रश्न, सलील एक तस्वीर को किसी फ्रेम, हमने देखा है कोई भी फोटो लगती है तो उसके फोटो फ्रेम लगती है, चौखट में जड़ना चाहता है। तस्वीर सात सही तीन बटा पाँच सेंटीमीटर चौड़ी है। चौखट में उचित रूप से जड़ने के लिए तस्वीर की चौड़ाई सात सही तीन बटा दस से ज़्यादा नहीं हो सकती। तस्वीर की कितनी काट छांट की जानी चाहिए? तो तस्वीर की काट छांट करनी है, इसका अर्थ है तस्वीर बड़ी है, चौखट के अंदर जो गुंजाइश है वह कम है। तो तस्वीर वाली जो गुंजाइश है उसमें से चौखट वाली को हमें घटाना पड़ेगा वास्तव में। चलिए गणना करते हैं। यहाँ पर हमने गणना की है, हमको तस्वीर की चौड़ाई दी है सात से ही तीन बटा पाँच। इसको मिश्र भिन्न में बदलेंगे तो पाँच और सात का गुणा होगा पैंतीस, उसमें तीन जुड़ जाएंगे अड़तीस बटा पाँच सेंटीमीटर। एक काम हो गया। फिर चौखट के जड़ने के लिए कितनी आवश्यक चौड़ाई चाहिए जो हमको दी गई है वह ले लेते हैं। सात सही तीन बटा दस चाहिए। इसको भी मिश्र भिन्न में बदलेंगे, मिश्रित भिन्न में बदलेंगे तो दस और सात का गुणा सत्तर, उसमें तीन जोड़ दिए तो तिहत्तर, तिहत्तर बटा दस हो जाएगा। अब तस्वीर की चौड़ाई में से या चौखट के अंदर जितनी गुंजाइश है उसका अंतर कर देंगे। तो काट छांट के लिए कितना अंतर चाहिए, तो हमने तस्वीर की चौड़ाई और ये चौड़ाई चौखट के अंदर जितनी चाहिए उन दोनों का अंतर कर दिया, बीच में बाकी का निशान लगा दिया। नीचे हर में पाँच और दस है, इन दोनों का लय लेंगे तो पाँच दूनी दस, ये दस हो जाएगा। दस में इन दोनों का भाग जाता है। ध्यान करिए, अब इस पाँच का भाग दस में देंगे दो बार जाएगा, दो इस दस में दिया हमने, दो को अड़तीस से गुणा करेंगे तो आ जाएगा छिहत्तर, वो हमने यहाँ पर लिख दिया। इस दस का भाग इस दस में देंगे, दस का दस में भाग एक बार गया, एक को तिहत्तर से गुणा किया, तिहत्तर का तिहत्तर, ये आ गया। अभी छिहत्तर ऊपर छिहत्तर में से तिहत्तर घटेगा तो बचेगा तीन, तो ये तीन और बट्टा में जो संख्या थी दस, ऐसी की ऐसी आ गई। इसका मतलब है हमको दस बटा तीन सेंटीमीटर उसकी कटाई करनी पड़ेगी, तो वह तस्वीर चौखट के अंदर आ जाएगी। प्रतिदिन की भांति हमको गृह कार्य करते रहना चाहिए। आज का गृह कार्य आप नोट करिए। रितु ने एक सेव का तीन बटा पाँच भाग खाया और शेष सेव उसने भाई सोनू, उसके भाई सोनू ने खाया। सेव का कितना भाग सोनू ने खाया, किसका हिस्सा ज़्यादा था, कितना ज़्यादा था? तो ध्यान करिए, प्रारंभ में एक सेव में से रितु ने खाया, वह भाग घटाएँगे तो सोनू ने कितना खाया वह मात्रा आ जाएगी। फिर दोनों की तुलना करनी है, तो तुलना करने के तुल, लिए तुल्य भिन्न, अभी हमने चौथे प्रश्न में जैसा किया तुल्य भिन्न से उनको हर समान करके बड़ा कर लीजिए। हर समान करने से फिर जिसका अंश बड़ा हो उसने ज़्यादा खाया, और कितना तो ज़्यादा वाले में से कम वाले को घटाना है। आशा है आप सावधानी पूर्वक अच्छे से अध्ययन कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।